So hey guys, welcome to my channel and welcome to another video guys. आज का इस वीडियो के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं trailing stop losses का। बहुत दिन से आप लोग कमेंट कर रहे थे कि आप लोग सर trailing stop losses के ऊपर वीडियो बनाओ, तो आज मैं फाइनली इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। ओके, तो ये वाला जो वीडियो है बहुत दिन पहले आ जाना चाहिए था, बट कुछ रीजन की वजह से मैं थोड़ा सा बिजी था, इस वजह से थोड़ा सा लेट हो रहा है। तो कोई चिंता करने के बाद वाली है नहीं, मैं सब कुछ आप लोगों को trailing stop losses के बारे में बता दूंगा, तो आप लोग वीडियो को इन तक जरूर देखना। ओके, तो यहाँ पे ट्रेलिंग एक चीज आपको मैं बोलना चाहूंगा, अगर आप लोग trailing stop losses सीख रहे हो इससे पहले एक चीज आपके पास जरूर क्लियर हो जाना चाहिए, that is a risk management. अगर आपका रिस्क मैनेजमेंट सही नहीं है तो आप trailing stop losses का यूज नहीं कर सकते हो। तो सबसे पहले जाओ और ये वाला वीडियो आप लोग जाके देखो, risk management by pro trader. Okay, यानी कि एक प्रोफेशनल ट्रेडर किस तरीके से रिस्क मैनेजमेंट करते हैं, ठीक उसी तरीके से आपको भी जो है एक रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर फोकस करना पड़ेगा, उसके बाद ही trailing stop loss के बारे में सोचना पड़ेगा। ओके, तो बात करते हैं कि यहाँ पे हम लोग trailing stop losses कब करेंगे या फिर क्यों करेंगे। तो सबसे पहला हम लोग का क्वेश्चन ये आता है कि trailing stop losses हम लोग क्यों करेंगे। तो सीधी सी बात है, हम लोगों का जो नॉर्मली प्रॉफिट रहता है, तो थोड़ा सा मान लो हम लोगों का जो नॉर्मल प्रॉफिट वो रहता है वन थाउजेंड का नॉर्मल प्रॉफिट रहता है, बट कभी कभी आपका, आपका ऐसा भी होता है कि आपने यहाँ पे बाई साइड का ट्रेड प्लान किया, मार्केट यहाँ तक गया, आपका यहाँ पे जो टारगेट था आपने यहाँ पे जो वन थाउजेंड का आप यहाँ पे प्रॉफिट को बुक कर लिया और मार्केट यहाँ से भी और भी हंड्रेड पॉइंट का मूवमेंट दे दिया, आपने डायरेक्शन एकदम सही प्रेडिक्ट किया, ओके, बट आपने अपना रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से निकल गया, बहुत ही अच्छी बात है, बट इसके ऊपर भी मार्केट और भी ऊपर गया। तो अगर यहाँ पे इस पॉइंट को आप कैप्चर करना चाहते हो तो आपको जो trailing stop losses का यूज करना पड़ेगा, और यहाँ पे आपका वन थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ, तो अगर आप ये पूरी मूव को कैप्चर कर सकते थे तो यहाँ पे आपका टू थाउजेंड का भी प्रॉफिट हो सकता था, तो यहाँ पे आपने वन थाउजेंड का प्रॉफिट मिस कर दिया। तो इसी का प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है that was a trailing stop losses, कि यहाँ पे आपने बाई साइड के एक पोजीशन प्लेस किया, आपने सो, आप सोच रहे हो कि यहाँ से लेकर यहाँ तक सौ पॉइंट मार्केट ऊपर जाएगा, तो आप यहाँ पे बाई किया, मार्केट ऊपर गया, आपका जो टारगेट है वो हिट हो गया, उसके बाद मार्केट और भी यहाँ पे जो फ्लो फ्लो में निकल रहा है। तो ये जो मूवमेंट आ रहा है इसको अगर आप लोग कैप्चर करना चाहते हो तो ही आपको जो trailing stop losses का यूज करना पड़ेगा। ओके, तो आपको ये सारी चीजें क्लियर हो गया। अभी बात करते हैं कि यहाँ पे हम लोग कैसे trailing stop losses को यूज करेंगे। तो trailing stop losses का यूज करने का बहुत सारा मेथड है। पहला मेथड यह है कि आप लोग यहाँ पे जो है प्राइस एक्शन के हिसाब से यहाँ पे यहाँ पे जो है स्विम टू स्विम यहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हो, trailing stop loss का यूज कर सकते हो। जैसे कि आप लोग यहाँ पे इस स्विम के नीचे ऐसे लग दिया, यानी कि trailing stop losses रख दिया, उसके बाद मार्केट इसका ब्रेकआउट किया, मार्केट ने फिर एक स्विंग बनाया, फिर इसका ब्रेकआउट किया, तो आप लोग स्विम टू स्विम यहाँ पे अपना जो trailing stop losses है इसको कैरी कर सकते हो। दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट है आप लोग यहाँ पे जो पॉइंट वाइज यहाँ पे आप लोग जो है Trailing Stop Loss का यूज करते हो। यहाँ पे मान लो आपने यहाँ पे सौ रुपये में बाई किया, मार्केट यहाँ पे आपका जो है, जो नॉर्मली आपका टारगेट रहता है सिक्सटी पॉइंट का प्रीमियम के अंदर, तो मार्केट एक सौ साठ तक चला गया, यानी कि एक सौ साठ तक आपका टारगेट रहता है। टारगेट यहाँ पे एक सौ साठ पे मार्केट चल रहा है, जैसे ही मार्केट एक सौ साठ से एक सौ अस्सी पे चला गया तो आपका Trailing Stop Loss एक सौ साठ पे लग गया। जैसे ही मार्केट एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे तक चला गया, आपका जो Trailing Stop Loss है वो एक सौ अस्सी पे लग गया। यानी कि आप लोग ऐसे point to point wise trailing stop loss का यूज कर सकते हो। उसके बाद जो तीसरा सेटअप है वो है इंडिकेटर का यूज। बहुत सारे लोग इसको प्रेफर करते हैं कि यहाँ पे कोई ई एम आई लगा लिया, कोई यहाँ पे आर एस आई लगा लिया, बट इस ये सबसे बेकार तरीका ये है कि आप लोग कभी भी इंडिकेटर मत यूज करना। सबसे अच्छा है पॉइंट टू पॉइंट कैरी करना। ओके, तो यही चीज आपको मैं बताऊंगा। और एक चीज आप लोगों को मैं बता, बताना चाहूंगा, अगर आप Trailing Stop Loss का यूज करते हो तो यहाँ पे अलग अलग चीजें होता है। आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को जो तरीका सिखाऊंगा वो सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन बाइंग के लिए है। इसको आप लोग ऑप्शन सेलिंग के अंदर यूज मत करना, इसको आप लोग जो फ्यूचर के अंदर यूज मत करना, और इसको आप लोग जो स्टॉक के अंदर यूज मत करना। ये जो चीज आपको मैं बताने वाला हूँ अभी, ये सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन बाइंग के लिए। ओके, ना ही ये ऑप्शन सेलिंग के लिए है और ना ही ये फ्यूचर्स के लिए है और ना ही ये स्टॉक्स के लिए है, ये सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन बाइंग के लिए है। ओके, तो अभी बात करते हैं कि हम लोग यहाँ पे Trailing Stop Loss को कैसे यूज कर सकते हैं। मान लो अभी बैंक निफ्टी यहाँ पे चल रहा है एंड यहाँ पे जो प्रीमियम का जो प्राइस है वो यहाँ पे जो है वन हंड्रेड पे चल रहा है और आपको लग रहा है कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, हंड्रेड रुपीज का प्रीमियम पे आपने यहाँ पे जो है बाई ऑर्डर पंच किया, मार्केट आपके अकॉर्डिंग गया सिक्सटी पॉइंट वन सिक्सटी पे मार्केट चला गया। नॉर्मली हम लोग का रहता है कि प्रीमियम के अंदर हम लोग जो वन सिक्सटी पॉइंट कैप्चर करते हैं, ओके, और थर्टी पॉइंट का हम लोग जो एसएल रहता है। यानी कि सीधी सी बात है, आपने यहाँ पे क्या किया, सिक्सटी पॉइंट का आपने यहाँ पे जो टारगेट वगैरह अपने जैसा आपको मैंने बताया कि यहाँ से लेकर यहाँ तक मार्केट चला गया, यानी कि यहाँ तक आपका टारगेट था, मार्केट यहाँ पे चल रहा था, यहाँ पे आपने बाई किया और यहाँ तक आपका टारगेट था और मार्केट यहाँ पे आपका टारगेट को हिट कर दिया और अभी मार्केट वन सिक्सटी पे चल रहा है। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, आपका तो यहाँ पे जो रिस्क मैनेजमेंट है, रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से आपका टारगेट हिट हो चुका है। अभी आप यहाँ पे एग्जिट कर सकते हो क्योंकि आपका जो भी प्रॉफिट मिलना था आपको वो आपको मिल चुका है। बट कभी कभार मार्केट यहाँ से फर्दर मूव देता है, इस मूव को अगर आप कैप्चर करना चाहते हो तो यहाँ पे आप Trailing Stop Loss का यूज करना। मार्केट 160 पे आते आते मार्केट एकदम निकल रहा है, यानी कि एकदम ऐसे शार्प मूवमेंट कर रहा है। आपको अगर आप देखना चाहते हो तो आपको मैं दिखाता हूँ, आप जैसे ऐसा शार्प मोमेंटम आ रहा है, जैसा ये वाला जो मोमेंटम आया है मार्केट के अंदर, ऐसा शार्प मोमेंटम आ रहा है या फिर ऐसे शार्प मोमेंटम आ रहा है, तो ही आप लोग point wise trailing stop losses का यूज करके बहुत अच्छा खासा पैसा बना सकते हो।
जैसा आपको मैंने बताया कि मार्केट यहाँ पे 160 पे चल रहा है, इस पॉइंट पे मार्केट 160 से लेकर 170 तक चला गया, तो यहाँ पे आप झटक से आपका जो stop loss है उसको ट्रेल करके 160 तक रखोगे, यानी कि 160 तक आप अपने trailing stop loss है उसको यूज करोगे। मार्केट अगर यहाँ पे नीचे भी आता है, यानी कि 170 से लेकर 160 से नीचे भी आता है, तो आपका 160 पॉइंट आपका तो आपने तो यहाँ पे यहाँ पे trailing stop loss का trailing stop loss तो आपने 160 पे लगा दिया, यानी कि नॉर्मली आपका जो प्रॉफिट होना था 1000 रुपीज का, आपका 1000 रुपीज का प्रॉफिट हो गया, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। यहाँ पे मान लो आपने यहाँ पे 170 तक मार्केट गया, आपने यहाँ पे फिर से trailing stop loss का यूज किया, फिर से मार्केट 170 से लेकर 180 तक गया, आपने यहाँ पे यहाँ पे इसे लगा दिया। 180 से लेकर मार्केट 190 तक गया, आपने 180 पे इसे लगा दिया। मार्केट 190 से लेकर मार्केट 200 तक चला गया, आपने यहाँ पे इसे लगा दिया। यानी कि हर एक हर 10 पॉइंट पे या फिर 3 पॉइंट पे 20 पॉइंट पे आपको जो इसे लगाना चाहिए। इसको आप ऐसे समझ सकते हो। देखो अगर आप लोग पॉइंट वाइज थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहे हो तो आप लोग यहाँ पे क्या कर सकते हो, कैंडल टू कैंडल यहाँ पे बैरी कर सकते हो। जैसे कि आप लोग इस चीज को देखो, मान लो आपने यहाँ पे सेलिंग साइड का पोजीशन बनाया, ओके, तो आपका जो नॉर्मली 100 पॉइंट का टारगेट होता है, देखो आपको 100 पॉइंट मिल गया, 100 पॉइंट आपका यहाँ पे हिट हो गया, तो आप यहाँ पे एग्जिट कर सकते हो। बट अगर आप इस पूरी मूव को कैप्चर करना चाहते हो तो मार्केट आप लोग देख सकते हो 100 पॉइंट तो आपको दे दिया, बट मार्केट फर्दर नीचे गिरा, मार्केट कितना गिरा, वन 120 पॉइंट तक गया, तो आपका trailing stop loss कहाँ तक होगा, यहाँ तक होगा। यानी कि हर एक कैंडल का जो लो होगा या फिर हाई होगा, जैसे कि अभी आप डाउन ट्रेंड के अंदर ट्रेड प्लेस किया हो तो आप मार्केट जितना गिरेगा आपका प्रॉफिट होगा। तो यहाँ पे हर एक कैंडल का हाई के ऊपर आपको जो trailing stop loss का यूज करना चाहिए। ठीक उसी तरीके से अगर मार्केट ऊपर बढ़ रहा है, मान लो आपने यहाँ पे अपना प्रॉफिट, आपने जो है ट्रेड को प्लेस किया, यहाँ पे आपका जो नॉर्मली रहता है 100 पॉइंट का, आप लोग देख सकते हो 100 पॉइंट तो आपका यहाँ पे अचीव हो चुका है। मार्केट 100 पॉइंट से लेकर 110 पॉइंट तक गया, तो आप यहाँ पे जो है अपना trailing stop loss यूज कर दोगे। तो यहाँ से अगर मार्केट थोड़ा सा नीचे आ जाएगा तो अपना trailing stop loss जो है यहाँ पे हिट हो जाएगा और आप लोग यहाँ पे अच्छा खासा पैसा लेके जा सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को मैंने बताया कि trailing stop loss आप लोग बहुत तरीके से यूज कर सकते हो। पहला, आप लोग यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट वाइज आप लोग यहाँ पे कैप्चर कर सकते हो, और दूसरा स्विम टू स्विम आप यहाँ पे यहाँ पे कैप्चर कर सकते हो। स्विम टू स्विम वाला जो है ये सबसे बेकार तरीका एंड इंडिकेटर वाला जो तरीका मैंने आपको बताया ये सबसे बेकार तरीका है। स्विम टू स्विम आप लोग जो स्टॉक्स के अंदर यहाँ पे जो है यूज कर सकते हो, क्योंकि ऑप्शन बाइंग के अंदर एक चीज होता है that was a premium decay. अगर मान लो मार्केट के अंदर आपने यहाँ पे ट्रेड प्लेस किया, यहाँ तक आपका टारगेट था, ओके, आपने यहाँ पे आपका टारगेट था, मार्केट और भी ऊपर गया, मार्केट नीचे आया, फिर इस स्ट्रीम को ब्रेक किया, तो आपने क्या किया, आपने यहाँ तक अपना एसएल को लगा दिया, मार्केट फिर से यहाँ पे नीचे आया, फिर ऊपर गया, आपने यहाँ तक अपने एसएल लगा दिया। मान लो मार्केट ये जो क्या क्या कंफर्मेशन है, क्या ऐसा सिचुएशन है, आपको पता ही है कि मार्केट यहाँ से एक स्ट्रीम बना के ऊपर जाएगा, ऐसा भी तो हो सकता है।
ऐसा भी तो हो सकता है कि मार्केट यहाँ से ऊपर तो गया बट मार्केट यहाँ से स्विम नहीं बनाएगा, मार्केट यहाँ से डायरेक्ट फॉल कर देगा। अगर ऐसा सिचुएशन होगा तो यहाँ पे आपका तो पूरा पैसा चला जाएगा, आपका यहाँ पे इजीली आप यहाँ पे जो भी आपको 10 पॉइंट मिल रहा था वो भी आपको नहीं मिलेगा। ठीक उसी प्रकार का से उसी लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप लोग ऑप्शन बाइंग पे Trailing Stop Loss का यूज करना चाहते हो तो आप लोग यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट कैप्चर करना। आपको 100 पॉइंट का टारगेट मिल चुका है, जैसे ही 110 तक जाएगा आप यहाँ पे स्टॉप, यहाँ पे Trailing Stop Loss लगा दोगे। जैसे ही 110 से 120 तक जाओगे जाएगा आप यहाँ पे Trailing Stop Loss का यूज कर दोगे। सो देखो Trailing Stop Loss तभी आपको बढ़िया सा काम आएगा जब आपका डायरेक्शन एकदम क्लियर कट एक अप ट्रेंड होगा। मार्केट आपने देखा होगा जैसे कि आज का ही मार्केट देखो, मार्केट यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से यहाँ पे अपसाइड का मूव दे रहा है, कितना बढ़िया तरीके से यहाँ पे जो है डाउन ट्रेंड का मूव दिया। तो ऐसे में मार्केट के अंदर देखो स्विंग मार्केट ने नहीं बनाया, मार्केट एकदम देखो स्ट्रेट फॉरवर्ड ऊपर जा रहा है। मार्केट का यहाँ पे कोई भी स्विंग बनाया, आप लोग देखो मार्केट यहाँ पे स्ट्रेट फॉरवर्ड ऊपर जा रहा है, मार्केट यहाँ पे कोई भी स्विंग नहीं बनाया। अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि मार्केट यहाँ पे एक स्विंग बनाएगा, आप यहाँ पे जो अपना Stop Loss को रखोगे फिर मार्केट ऊपर जाएगा, ये ऑप्शन बाइंग है, ये जो छोटा सा रिट्रेसमेंट है इसके अंदर आपको लॉस भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर मार्केट यहाँ पे साइड में हो जाएगा तो उधर आपको प्रीमियम टिका होगा, आपको चार्ट के अंदर दिखेगा आपका Trailing Stop Loss हिट नहीं हुआ, बट आपका जो पीएनएल होगा वहां पे आपको लॉस जरूर देखने को शो हो जाएगा। तो इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि आप लोग जो point to point stop loss को यूज करना। आपका यहाँ पे 100 पॉइंट मिल चुका है तो यहाँ पे आप लोग Trailing Stop Loss का यूज करो, मार्केट और ऊपर गया यहाँ पे रख देना Trailing Stop Loss, मार्केट और ऊपर गया यहाँ पे Stop Loss को ट्रेल कर देना। यहाँ पे हर एक कैंडल जाएगा, ट्रैवल करेगा, हर एक कैंडल का हाई पे आप लोग जो है यहाँ पे Trailing Stop Loss का यूज कर सकते हो। इसको अगर और भी आसानी से अगर आप लोग समझ, समझना चाहते हो तो यहाँ पे देखो मार्केट यहाँ पे ऊपर निकल गया तो मेरा जो Trailing Stop Loss कहाँ पे होगा, इस कैंडल का नीचे होगा, इस कैंडल का नीचे। मार्केट नीचे आया नहीं आया, मार्केट यहाँ से रिवर्स करके फिर से ऊपर चला गया। सो देखो मार्केट यहाँ से ऊपर चला जा रहा है तो मेरा जो Stop Loss होगा वो कहाँ तक होगा, यहाँ तक होगा। मार्केट और ऊपर चला गया तो मेरा Stop Loss कहाँ तक होगा, यहाँ तक होगा। मार्केट यहाँ से ऊपर चलने के बाद फिर से नीचे आ गया तो यहाँ पे मेरा क्या होगा, Trailing Stop Loss का हिट हो गया एंड मैं यहाँ पे छोटा मोटा एक्स्ट्रा प्रॉफिट लेके मैं मार्केट के अंदर निकल गया हूँ। यहाँ पे देखो Trailing Stop Loss के अंदर अगर आपको एक्स्ट्रा 10-20 पॉइंट भी मिल रहा है ना तो बहुत ही अच्छी बात है। नॉर्मली आपने क्या किया, 1000 का प्रॉफिट करते हो और Trailing Stop Loss का यूज करने की वजह से कभी कभार आपको ये 1000 का प्रॉफिट 2000 के अंदर भी जा सकता है, 3000 के अंदर भी जा सकता है, जैसे कि हमने किया भी है इससे पहले, आपको देखा, आप, आपने देखा ये वो वाला वीडियो, ओके। एंड कभी कभार ये Trailing Stop Loss की वजह से आपका 1000 का प्रॉफिट 1200 में भी क्लोज हो सकता है, ओके। तो ये जो प्रॉफिट आपको मिल रहा है ये एक्स्ट्रा प्रॉफिट है, ओके। तो कुछ भी ना करके अगर आपको एक्स्ट्रा प्रॉफिट मिल रहा है तो कौन नहीं लेगा, ओके। तो इसी प्रकार से Trailing Stop Loss का यूज किया जाता है और मैं करना चाहता हूँ। अगर आपको फिर भी Trailing Stop Loss के ऊपर कोई भी आपको क्वेश्चन रह गया होगा, अगर आपको फिर भी Trailing Stop Loss समझ में नहीं आया, आप लोग कमेंट कर देना, मैं इसको और भी अच्छे तरीके से बताने की कोशिश करूंगा, ओके।
बाकी आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग प्लीज कमेंट करके बताना। आज का ये जो लॉजिक आपको मैं बताया कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताना। वीडियो अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। ओके, और आप फ्री Telegram चैनल के अंदर भी जुड़ जाना। ओके, तो आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो के अंदर।